जय श्री राधे मित्रों, जय माता दी। मित्रों, chanderbadni bhakti ras चैनल के माध्यम से मैं पंडित Deepak Upadhyay देवभूमि उत्तराखंड से आपके अपने चैनल chanderbadni bhakti ras चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूं और आद्यशक्ति मां भगवती से करबद्ध प्रार्थना करता हूं कि मां भगवती आपकी समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करें, आपके जीवन के समस्त विघ्न बाधाओं का माता रानी हरण करें और आपका जीवन आनंदमयी हो। तो chanderbadni bhakti ras चैनल के माध्यम से आज का जो हमारा कार्यक्रम होगा वह होगा मेष राशि से लेके मीन राशि के जातकों के लिए आने वाला जो सप्ताह होगा, यानी कि 4 मार्च से लेके 10 मार्च 2024 का यह सप्ताह आपके लिए कैसा रहेगा। तो जितने भी मेष राशि के जातक हैं, मेष राशि से लेके मीन राशि के जातक हैं, सभी लोग वीडियो में अंतिम तक अवश्य बने रहें और मेष राशि से लेके मीन राशि के जातकों के उपाय के बारे में भी बात करेंगे कि कौन-कौन से उपाय आपको करने हैं जिससे आप इस सप्ताह को सुफलदायी बना सके। तो वीडियो में सभी लोग अंतिम तक अवश्य बने रहें। वीडियो को इष्ट मित्रों तक शेयर जरूर करें। जो पहली बार हमसे जुड़ रहे हैं कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आगे आने वाली जो वीडियो है वह समय समय अनुसार आप तक पहुंच सके और आप हमारे वीडियो से लाभान्वित हो सके। तो सभी लोग जो है वीडियो में अंतिम तक अवश्य बने रहें। तो ज्यादा देर न करते हुए बात करते हैं सर्वप्रथम मेष राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा यह सप्ताह। तो इस सप्ताह जो है अष्टम चंद्र के योग हैं और आप जो है बहुत ज्यादा व्यस्त रहेंगे और जीवन में जो है अत्यंत व्यस्तता भरे हो सकते हैं। अनेक व्यस्त आप अधिक जो है व्यस्त आप इस समय रह सकते हैं। विवाद से आपको दूर रहना है और परिवारजनों का संयोग बनता हुआ दिख रहा है, उनका संयोग आपको मिलेगा। सोमवार एवं मंगलवार के दिन जो है नए व्यावसायिक संबंध आपके बन सकते हैं, नए जो व्यवसायिक संबंध हैं वह आप कर सकते हैं और आपको जो है मन मुताबिक काम करने का भी मौका मिलता हुआ दिख रहा है। बुधवार और गुरुवार को जो है आपकी आय में वृद्धि होते हुए दिख रही है, आपको कार्य करने का मौका मिलेगा। बुध एवं गुरुवार को जो है आय में वृद्धि होते हुए दिख रही है और अटके हुए धन की प्राप्ति के योग भी आपको दिख रहे हैं। विवादों से आपको विवादों में जो है विजय मिलेगी। कार्य क्षेत्र का भी आपका विस्तार होता हुआ दिख रहा है और शुक्र और शनिवार को जो है, शुक्र और शनिवार का वह समय है जब सफलताएं मिलने के योग आपको पूर्ण रूप से दिख रहे हैं। आपकी आय में वृद्धि होगी और मित्रों का संयोग भी आपको प्राप्त होता हुआ दिख रहा है। लंबे समय से चली आ रही योजनाएं भी आपकी सफल होंगी और शुभ सूचनाएं भी आपको प्राप्त होते हुए दिख रही हैं, जिनका आपको पूरा लाभ मिलता हुआ दिख रहा है। तो करियर में कोई बड़ा लेन देन सोच समझ करके आपको करना है और यदि नौकरी में बदलाव का मन है तो भी अभी आपके लिए यह समय ठीक नहीं है, तो थोड़ा सा जो है सोच विचार करके आपको यह कार्य करने हैं। शिक्षा की बात करें तो प्रतियोगिता परीक्षा की तैयारी को लेकर जो है संशय रह सकता है एवं अगर आप जो है उत्साह बनाकर रखेंगे तो आपके लिए जो है बेहतर रहने वाला है। स्वास्थ्य की बात करें तो आपको सेहत से जुड़ी कोई कुछ समस्याएं इस सप्ताह हो सकती हैं। प्रेम जीवन की बात करें तो प्रेम जीवन में जो है साथी से अनबन हो सकती है और वैवाहिक जीवन में जो है समस्याएं आने के योग दिख रहे हैं। उपाय तो उपाय क्या करें कि शंकर भगवान को जल की धार के साथ जो है दूध की धार भी आपको जल में दूध मिला करके ओम नमः शिवाय बोल के शंकर भगवान को समर्पित करना है।
बात करते हैं वृषभ राशि की। वृषभ राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा सप्ताह या आने वाला सप्ताह? तो इस सप्ताह जो है आपको पारिवारिक खुशियों की प्राप्ति होते हुए दिख रही है और आय आपकी अच्छी बनी रहेगी। आप जो है कुशलता से अपना कार्य बनाने में सफल होंगे। मन आपका खिन्न रहेगा। सोमवार और मंगलवार को जो है अत्यधिक बेचैनी आपको महसूस हो सकती है। भविष्य को लेकर जो है अधिक आप चिंतित हो सकते हैं। आय जो है इन दिनों कम और खर्च आपके इन दिनों जो है अधिक होते हुए दिख रहे हैं। बुधवार और गुरुवार को जो है आपको संभलने का मौका मिल सकता है एवं आपके कार्यों में सुधार होता हुआ दिख रहा है। आपकी आय में भी वृद्धि होगी और नवीन कार्य जो है आपको मिल सकते हैं और आपको जो है उनका शुभ परिणाम भी मिलेगा। शुक्र और शनिवार को जो है मन आपका प्रसन्न रहेगा एवं दूसरों के सहयोग की प्राप्ति भी आपको होते हुए दिख रही है। आपके पुराने मित्रों से आपके जो है मुलाकात हो सकती है और आने वाले समय में जो है सफलता की प्राप्ति आपको होगी। करियर की बात करें तो कारोबार में आ रही समस्याएं आपकी धीरे धीरे समाप्त होंगी और नौकरी में भी जो है प्रमोशन के मौके आपके लिए बनते हुए दिख रहे हैं। शिक्षा की बात करें तो समय जो है आपके लिए बेहतरीन रहेगा और प्रदर्शन जो है श्रेष्ठ आपका बना रहेगा, आपको इसके शुभ परिणाम भी मिलेंगे। स्वास्थ्य की बात करें तो नसों में जो है तनाव होना या आंखों में जलन हो सकती है, ज्वर एवं अपच की समस्या आपको हो सकती है। प्रेम जीवन की बात करें तो प्रेम जीवन में साथी से जो है संयमित व्यवहार करें एवं वैवाहिक जीवन जो है आपका सुखमय बना रहेगा। उपाय की बात करें तो भगवान शंकर को जो है आपको जो है बेलपत्र चढ़ाने हैं और भगवान शंकर को ओम नमः शिवाय बोलते हुए जल की धार के साथ बेलपत्र भी समर्पित करने हैं, तो यह उपाय जरूर करें। बात करते हैं मिथुन राशि की। तो मिथुन राशि के जातकों के लिए आने वाला जो सप्ताह है कैसा रहेगा? तो इस सप्ताह जो है आपको बेकार की बातों में जो है समय बर्बाद नहीं करना है। चिंताएं जो है आपके ऊपर हावी रह सकती हैं और इसकी वजह से आप कुछ गलत निर्णय भी ले सकते हैं। सोमवार और मंगलवार को समय जो है आपके पक्ष का में रहने वाला है। कार्यों में सफलता की प्राप्ति होगी और घर में जो है दूसरों का सहयोग भी आपको प्राप्त होता हुआ दिख रहा है। आपके लिए यात्रा पे जाने के योग बन रहे हैं और इस सप्ताह जो है आपकी आय भी अच्छी बनी रहेगी। बुधवार को नियमित मिलने वालों से जो है विवाद आपका हो सकता है, जिनसे आप प्रतिदिन मिलते हैं उनसे विवाद हो सकता है। गुरु और शुक्रवार को जो है पुनः आपका मन उदास रहेगा। आप जो है कुछ आशंकाओं जो है आशंकाओं से घिरे हुए रहेंगे। शनिवार के दिन जो है शनिवार से जो है समय आपके अनुकूल रहेगा और कार्य समय पे आपके होते हुए दिख रहे हैं। प्रोफेशन की बात करें तो व्यापारिक यात्रा के योग आपके बनते हुए दिख रहे हैं और नौकरी में बदलाव भी आपका हो सकता है। करियर की बात करें तो लंबे समय से चले आ रहे प्रयासों में आपको सफलता मिलेगी एवं पढ़ाई के लिए बेहतर माहौल भी आपको मिलता हुआ दिख रहा है। सेहत किसी छोटी बीमारी के संकेत हो सकते हैं। आपको वाहन चलाते समय जरा सा ध्यान रखने की जरूरत होगी। प्रेम की बात करें तो प्रेम जीवन में साथी से तनाव समाप्त होते हुए दिख रहे हैं एवं विवाह प्रस्ताव भी आपको मिलता हुआ दिख रहा है। उपाय की बात करें तो मां भगवती का आपको पूजन करना है और माँ भगवती को रक्त पुष्प लाल फूल समर्पित करते हुए जय माता दी या ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे मंत्र का आपको जाप करना है। बात करते हैं कर्क राशि की। कर्क राशि के जातकों के लिए आने वाला सप्ताह कैसा रहेगा? तो जितने भी कर्क राशि के जातक हैं, कर्क राशि वालों के लिए पंचम चंद्र की वजह से जो है सप्ताह का आरंभ जो है अच्छा होगा। आपके कार्यों में है जो है तेजी रहेगी एवं संतान से सुख प्राप्त होता हुआ दिख रहा है। सोमवार एवं मंगलवार को जो है अज्ञात चिंता आपको रह सकती है, दूसरों से जो है विवाद आपका हो सकता है एवं वर्चस्व की लड़ाई भी आपकी हो सकती है। आपका इस सप्ताह जो है किसी से अपमान भी हो सकता है, कोई आपका अपमान कर सकता है। बुध एवं गुरुवार का दिन जो है आपके लिए अच्छा रहेगा। दूसरों के सहयोग की प्राप्ति आपको हो सकती है। नए कार्य भी आपको मिलेंगे एवं दूसरों के साथ जो है दूसरों के संपर्क का लाभ भी आपको प्राप्त होगा। शुक्रवार को जो है सुख की प्राप्ति होगी एवं आपकी योजनाएं जो है सफल होते हुए दिख रही हैं। धन की आवक यानी कि धन का आगमन भी जो है आपके लिए बना रहेगा। शनिवार को सतर्क आपको रहना है, आपके कार्यों में जो है विघ्न आ सकते हैं। करियर की बात करें तो व्यापार में नए संपर्क आपके बन सकते हैं एवं नौकरी में जो है वर्चस्व आपका बढ़ता हुआ दिख रहा है। शिक्षा की बात करें तो आलस्य जो है आपकी पढ़ाई में बाधा बनता हुआ दिख रहा है और आपको जो है इसे छोड़ने की जरूरत है, जिससे जो है आपकी योजनाएं सफल हो सकती हैं। स्वास्थ्य की बात करें तो सेहत की अगर बात करें तो मन उच्चाट आपका रह सकता है, आलस्य की बढ़ोतरी हो सकती है। प्रेम की बात करें तो साथी से दूरी बनी रह सकती है और वैवाहिक जीवन में भी जो है सूखापन आपका बढ़ेगा। उपाय की बात करें तो आपको जो है शंकर भगवान को जो है शाम को घी का दीपक आपको जरूर शंकर भगवान के सामने समर्पित करना है, तो यह उपाय जरूर करें ताकि जो है आप इस सप्ताह को सुफलदायी बना सके। बात करते हैं सिंह राशि की। तो सिंह राशि के जितने भी जातक हैं, सिंह राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह कैसा रहेगा? तो सोमवार, मंगल और बुधवार को जो है चंद्र सकारात्मक अनुकूलता से जो है सही तरीके से कार्य क्षमता आपकी प्राप्त होगी, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होता हुआ दिख रहा है। धन की वृद्धि के योग जो है सिंह राशि के जातकों के दिख रहे हैं और दोस्तों के संयोग की प्राप्ति भी आपको होते हुए दिख रही है। आपका कार्य क्षेत्र में जो है स्वयं को आगे बढ़ाने का यह समय होगा और आप जो है सफलता की सीढ़ियां जो है इस समय चढ़ते हुए दिख रहे हैं। गुरुवार और शुक्रवार को थोड़ी चिंता आपकी बढ़ सकती है। वित्तीय विवाद जो है वह भी आपके हो सकते हैं। शनिवार जो है वह उत्तम रहेगा और आपकी खुशियां जो है बनी रहेंगी, जिसे आप जो है अच्छे से निभा सकते हैं। इसके अलावा इस सप्ताह में जो है भ्रमण का अच्छा मौका भी आपको मिल सकता है और पेशेवर क्षेत्र में कार्य की वृद्धि होते हुए दिख रही है।
नौकरी में भी अच्छा समय आपका लिए, आपके लिए रहेगा। छात्रों के लिए अधिक समय पढ़ाई में लगाने का जो है सुनहरा मौका मिलता हुआ दिख रहा है और आपको संयोग भी मिलता हुआ दिख रहा है। स्वास्थ्य से संबंधित जो है बात करें तो रोगों में थोड़ी सी तकलीफ हो सकती है जो कि ध्यानपूर्वक नियंत्रित की जा सकती है, इसलिए जो है ध्यानपूर्वक आपको इन रोगों को नियंत्रित करना है। प्रेम की बात करें तो पति पत्नी के साथ विवादों का समाप्त समाप्त होना चाहिए। इस समय जो है आपके जो विवाह चल रहे हैं वह समाप्त होंगे और वैवाहिक जीवन में सुखमय पल जो है आपको बन, बने रहेंगे, सुखमय पल आपको मिलेंगे। इस सप्ताह जो है आप इस सप्ताह जो सिंह राशि के जातक हैं अपने कार्यों में वृद्धि करने के लिए आपको उपाय के तौर पे जो है शिव पंचाक्षर स्तोत्र का आपको पाठ करना है। तो यह उपाय करें जिससे इस सप्ताह को आप सुफलदायी बना सकें। अब बात करते हैं कन्या राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा आने वाला सप्ताह। तो इस सप्ताह जो है पराक्रम और साहस से भरा जो है यह सप्ताह कन्या राशि के जातकों के लिए रहेगा और भाइयों का संयोग भी आपको प्राप्त होगा। आपका भाग्य जो है पूरा साथ आपका देगा और कार्यों में विस्तार होने के साथ जो है नई योजनाएं भी आपकी बनते हुए दिख रही हैं। लक्ष्यों का को जो है समय पर प्राप्त करने से आपका हौसला जो है बनता हुआ दिख रहा है और आप जो है सफलता जो है आपको हासिल होते हुए दिख रही है। मंगलवार और बुधवार को जो है आपकी आय जो है स्थिर रहेगी, लेकिन जो है मानसिक तनाव जो है वह बना रह सकता है। कार्यों में जो है कुछ रुकावटें आते हुए दिख रही हैं और आपकी जो योजनाएं हैं उन योजनाओं में जो है आप थोड़ा सा उलझ सकते हैं। तो इसलिए जो है इस सप्ताह को सुफलदायी बनाने के लिए कन्या राशि के जातकों को मां भगवती का पूजन निरंतर करते रहना है और मंगलवार के दिन जो है सुंदरकांड का आपको पाठ जरूर करना है ताकि आप जो है इस सप्ताह को सुफलदायी बना सकें। बात करते हैं तुला राशि के जातकों के लिए कि तुला राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा यह आने वाला सप्ताह। तो सप्ताह के आरंभ में जो है कार्य की अधिकता आपकी बनी रहेगी, लेकिन ज्यादातर कार्य आपके सफल होते हुए दिख रहे हैं। आपको जो है अपनी योजनाओं को पूरा करने के लिए अतिरिक्त प्रयास करने होंगे और आपकी आय में वृद्धि होगी। जब आप अतिरिक्त प्रयास करेंगे तो वृद्धि के योग आपकी आय में दिख रहे हैं। दूसरों के संयोग की अपेक्षा जो है पूर्ण होते हुए दिख रहे हैं। दूसरों का जो संयोग है उसकी अपेक्षा आपके कार्य पूर्ण होंगे और आवश्यक धन जो है समय पर उपलब्ध हो जाएगा। मित्रों का संयोग भी आपको प्राप्त होता हुआ दिख रहा है। गुरु और शुक्रवार को जो है पराक्रम आपका श्रेष्ठ बना रहेगा। भाइयों से जो है संयोग की प्राप्ति आपको होगी और धन का आगमन जो है आपके लिए इस सप्ताह अच्छा रहेगा। आपके कार्य जो है समय पे होंगे और शनिवार को अनावश्यक खर्च हो सकते हैं। आसपास के लोगों से आपके विवाद भी हो सकते हैं। स्वास्थ्य आपका जो है इस सप्ताह छोटी मोटी बीमारियों को, को अगर छोड़ दिया जाए तो स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा।
शिक्षा के लिए भी यह समय बहुत ही शुभ है। उपाय की बात करें तो इस सप्ताह को शुभ फलदायी बनाने के लिए जो है आपको उपाय के तौर पे जो है हनुमान जी का पूजन करना है और प्रतिदिन जो है हनुमान चालीसा का आपको पाठ करना है। तो यह उपाय अगर आप करेंगे तो आप इस सप्ताह को शुभ फलदायी बना सकेंगे। बात करते हैं वृश्चिक राशि की। तो जितने भी वृश्चिक राशि के जातक हैं आपके लिए आने वाला सप्ताह कैसा रहेगा? तो मंगल और बुधवार के दिनों में जो है शुभ सूचनाएं आने वाली हैं वृश्चिक राशि के जातकों के लिए, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति में सुधार होने की संभावना दिख रही है और इस दौरान आपकी आय में वृद्धि होने का अनुमान भी लग रहा है, जो आपके वित्तीय स्थिति को जो है मजबूती मजबूती प्रदान करेगी। इस समय में जो है आपकी संतान भी आपके जो है आपका सहयोग करेगी और परिवारजनों का साथ भी आपको मिलता हुआ दिख रहा है। विवादों की स्थिति में ही यह सप्ताह जो है आपके लिए शुभ होने के संकेत दे रहा है। भले ही आप विवादों में घिरे रहेंगे, परंतु अच्छे संकेत इस सप्ताह जो है आपको मिलते हुए दिख रहे हैं। आपको अपनी बातों में विजय प्राप्त होते हुए दिख रही है और अगर कोई विवाद है तो उसका समाधान भी इस सप्ताह होता हुआ दिख रहा है। सप्ताह में जो है शेष दिनों में आपके लिए परिवार के साथ समय बिताने का बहुत ही अच्छा मौका मिलता हुआ दिख रहा है और इस समय जो है आप परिवार के सदस्यों के साथ खुशी और मित्रता का अनुभव करेंगे। पराक्रम और साहस के साथ जो है आपका सप्ताह जो है बहुत ही उत्साही और सकारात्मक रहेगा। आ, आपकी जो है आय, तो आय में भी वृद्धि के योग दिख रहे हैं और साथ ही जो है आपकी वित्तीय स्थिति में भी सुधार होता हुआ दिख रहा है। आपका साहस जो है आपको नए क्षेत्रों में कदम बढ़ाने के लिए प्रेरित करता हुआ दिख रहा है और नई योजनाओं का संचार करने का साहस आपको मिलता हुआ दिख रहा है। उपाय की बात करें तो इस सप्ताह को सुफलदायी बनाने के लिए जो है वृश्चिक राशि के जातकों को उपाय के तौर पे जो है आपको प्रतिदिन ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का आपको जाप करना है। 108 की संख्या में आपको प्रतिदिन जाप करना है तो आप इस सप्ताह को शुभ फलदायी बना सकेंगे। बात करते हैं धनुराशि की। तो धनुराशि के जातकों के लिए यह सप्ताह कैसा रहेगा? तो सोमवार की सुबह तक जो है आर्थिक परेशानियों और अन्य समस्याओं की चुनौतियों का सामना जो है आपको करना पड़ सकता है और आपके कार्यों में बाधाएं आ सकती हैं और संयोग प्राप्त करना जो है आपके लिए थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है। हालांकि इसके बाद के समय में जो है सुधार होने के संकेत मिल रहे हैं और आर्थिक सुधार के साथ साथ जो है कार्यों में भी जो है आपकी गति आएगी और संयोग भी जो है आपको प्राप्त होता हुआ दिख रहा है। गुरुवार का जो दिन होगा तो गुरुवार को सबसे अच्छा दिन आपके लिए होने के संकेत दिख रहे हैं और इस दिन जो है आपको अच्छी खबर सुनने का मौका मिल सकता है। आपके लिए अच्छी खबर सुनने इस दिन सुन सकते हैं और मित्रों से मिलकर आपको सहयोग भी मिलेगा। नए कार्यों की शुरुआत भी जो है आप कर सकते हैं और यह आपके लिए जो है सकारात्मक परिणाम प्रदान कर सकता है। शुक्र और शनिवार को भी जो है आपको सहयोग जरूर मिलेगा और नई कार्य योजनाएं आपकी बनेंगे। भाई जो है आपके साथ मिलकर सहयोग करेंगे और आपकी योजनाओं को सफलता प्रदान करने में आपकी मदद करेंगे। नए कार्य करने को जो है, नए कार्य जो है आप करने के लिए प्रयास करेंगे और वह कार्य जो है, जो भी कार्य आपने सोचे थे वह कार्य आपके सफल भी होते हुए दिख रहे हैं और आपके जो है सफलता के द्वार भी खुलते हुए दिख रहे हैं। बात करें उपाय की कि इस सप्ताह को और भी सुफलदायी बनाने के लिए उपाय क्या करें, तो इस सप्ताह को और भी सुफलदायी बनाने के लिए जो है आपको प्रतिदिन माँ भगवती का पूजन करना है और माँ भगवती का पूजन करते करते जो है शुक्रवार के दिन जो है आपको छोटी छोटी जो कन्याएं हैं, 9 वर्ष से नीचे की कन्याएं, उनका आशीर्वाद भी आपको लेना है। तो आप जो है इस सप्ताह को सुफलदायी बना सकते हैं। बात करते हैं मकर राशि के जातकों की कि मकर राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा आने वाला सप्ताह। तो सोमवार की सुबह तक जो है मकर राशि के जो जातक हैं वह आर्थिक परेशानियों से जूझ सकते हैं। आपको थोड़ा सा इस सप्ताह जो है कुछ समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, आपके कार्यों में विघ्न बाधाएं आ सकती हैं और आपको जो है आर्थिक सुधार के लिए जो है अपने कार्यों में जो है लगा रहना है, प्रयासरत रहना है। धीरे धीरे जो है आपके कार्यों में प्रगति जरूर आएगी और आपको जरूर लाभ की प्राप्ति होते हुए दिख रही है। और गुरुवार से जो है आपके कार्यों में जो है आपको सफलता जरूर मिलते हुए दिख रही है, सकारात्मक परिणाम जो है आपको मिलते हुए दिख रहे हैं। इसलिए जो है आपको अपने कार्यों में जो है लगा रहना है, अपने कार्यों को आपको लगातार करते रहना है, अपने कार्यों में प्रयासरत आपको रहना है, जिससे जो है आपको सकारात्मक परिणामों की प्राप्ति जरूर होगी। शुक्रवार और शनिवार का दिन जो है आपके लिए बहुत ही सुफलदायी रहने वाला है और जितने भी आपकी योजनाएं बनी बनी हुई हैं उन योजनाओं में जो है आपको सफलता जरूर मिलते हुए दिख रही है और आपके परिवारीजनों का सहयोग भी आपको मिलता हुआ दिख रहा है और जो भी आपके कार्य हैं, जो योजनाएं आपने बना रखी हैं, उनमें आपको सफलता मिलते हुए दिख रही है। नए कार्य करने का भी जो है, जो आपने नए कार्य करने के बारे में सोचा है वह कार्य भी आपको करेंगे और उन कार्यों में भी आपको सफलता जरूर मिलेगी। उपाय की बात करें तो उपाय के तौर पे जो है आपको प्रतिदिन बजरंग बाण का पाठ करना है और हनुमान जी की पूजा करनी है, जिससे आप इस सप्ताह को शुभ फलदायी बना सके। बात करते हैं कुंभ राशि की। कुंभ राशि के जातकों के लिए कैसा रहने वाला है सप्ताह। तो सप्ताह का आरंभ जो है वह कुंभ राशि के जातकों के लिए शुभ आरंभ जो है, अच्छा समय जो है मंगलवार से प्रारंभ होगा और इस समय का आरंभ मंगलकारी ग्रहों के साथ होने के कारण आपके लिए यह समय बहुत ही शुभ है। इसका मतलब है कि इस सप्ताह को आप जो है अपने उद्देश्यों की प्राप्ति में जो है, जो भी उद्देश्य है उन उद्देश्यों को जो है आप इस सप्ताह पूर्ण कर सकते हैं। इस समय को अच्छे ढंग से उपयोग करके जो है आप नए कार्यों की शुरुआत भी कर सकते हैं और अपने लक्ष्यों को जो है सही दिशा में ले जाकर जो है प्रगति भी की प्राप्ति भी कर सकते हैं। सप्ताह का जो मध्य समय होगा, मध्यवर्ती दिनों में जो है विदेश जाने की इच्छा रखने वाले जितने भी जातक हैं तो उनके लिए यह सप्ताह का मध्य समय बहुत शुभ होगा और आप विदेश जा सकते हैं। इस समय जो है आपको सफलता की प्राप्ति हो सकती है।
और विदेश से जुड़े हुए कार्यों में जो है आपको प्रगति की प्राप्ति होगी। इसके साथ साथ ही जो है शुभ सूचनाएं आने की भी संभावनाएं दिख रही हैं, जो आपके कार्यों को जो है समृद्धि और सफलता की ओर ले जाते हुए दिख रही है। हमेशा की तरह ध्यान रखें कि सफलता के लिए कोई भी मेहनत का समर्पण जो है बिना योजना के कामयाबी की दिशा में मदद करना जो है मुश्किल हो सकता है। यानी कि जो है मेहनत करते, जब आप मेहनत करेंगे तो तभी आपको कामयाबी मिलेगी। इसलिए जो है आपको मेहनत करते रहना है और अपने कार्यों को जो है सटीक योजना बनाते हुए आपको लक्ष्यों की प्राप्ति की दिशा में अच्छे तरीके से जो है आगे बढ़ते रहना है। तो यह आपको जरूर करना है। उपाय की बात करें तो उपाय आपको जो है इस सप्ताह जो है प्रतिदिन ओम गंग गणपतये नमः, ओम गंग गणपतये नमः इस मंत्र का जाप करना है ताकि विघ्नों के हर्ता गणेश जी आपके समस्त विघ्न बाधाओं को दूर करें। बात करते हैं मीन राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा आने वाला सप्ताह। तो सप्ताह का आरंभ जो है मीन राशि के लिए बहुत ही सुफलदायी होने वाला है। आपको अपने भाग्य का साथ मिलेगा और आप अपने पिता के साथ मिलकर के जो है कई सुखद स्थितियों का अनुभव भी कर सकते हैं। आपके कार्यों में जो है बिना किसी रुकावट के जो है आप अपने कार्यों को पूर्ण करेंगे और जिससे आपको सुखद और आश्चर्यजनक नतीजे प्राप्त हो सकते हैं। इसके साथ ही साथ जो है आप यात्रा के योग भी आपके लिए बन रहे हैं। बुधवार और गुरुवार के दिन जो है आपके कार्यों में बढ़ोतरी दिख रही है और आप जो है अपने कार्यों को जो है अधिक प्रबल बनाते हुए सकारात्मक सकारात्मक रूप से जो है वृद्धि की प्राप्ति कर सकते हैं, प्रगति की प्राप्ति आपको हो सकती है। शत्रु आपके स्वयं ही प्राप्त परास्त होते हुए दिख रहे हैं और किसी बड़े सरकारी कार्य के बनने की संभावना भी आपको दिख रही है। गुरुवार और शुक्रवार को भी जो है आपकी आय में वृद्धि के योग बन रहे हैं और आपके घर में जो है मांगलिक कार्यों के जो है योग भी बन रहे हैं। मांगलिक उत्साह भी जो है आपके घर में हो सकते हैं। शनिवार को थोड़ा सा आपको सावधान रहना होगा क्योंकि इस दिन जो है आपकी आर्थिक दृष्टि से जो जो है आपका ज्यादा खर्चा हो सकता है, इसलिए आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है और आपको यह सुनिश्चित करना है कि बजट के अनुसार आपको खर्च करने हैं। तो इसलिए जो है आपको थोड़ा सा अपने बजट का ध्यान रखना है। उपाय की बात करें तो इस सप्ताह को और सुफलदायी बनाने के लिए जो है आपको जो है शंकर भगवान का निरंतर पूरे सप्ताह पूजन करते रहना है और ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए शंकर भगवान को जल और दूध मिला करके जल और दूध की धार आपको समर्पित करनी है। तो यह उपाय जरूर करें ताकि आप इस सप्ताह को सुफलदायी बना सकें। तो आज का यह कार्यक्रम यहीं पे करेंगे समाप्त। आज का कार्यक्रम आपको हमारा कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर अवगत कराएं। वीडियो अच्छा लगा तो इष्ट मित्रों के साथ शेयर जरूर करें। जो पहली बार हमसे जुड़े हैं कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकन का बटन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आगे आने वाली वीडियो समय समय अनुसार आप तक पहुंच सके और आप हमारे वीडियो से लाभान्वित हो सके। पुनः अगले वीडियो में आपसे मिलते हैं, तब तक माँ भगवती आपके समस्त मनोरथों को पूर्ण करें। जय माता दी।